सुप्रीम कोट और केंद्र सरकार के बीच तलखियां पढ़ती जा रही है दोनों के बीच कई मामलों को लेकर तनातनी चल रही है और इसी बीच कानून मंत्री ने सुप्रीम कोट को लेकर एक ऐसी टिपनी कर दी जिस पर अब उनकी किरकरी हो रही है आखिर क्या है मामला समय समय पर केंद सरकार और सुप्रिम कोट के 20 तलकियां देखने को मिलती हैं। इसके अलवा पिछले दिनों चुनावायुक्त की अचानक हुई न्युक्ती ने भी सुप्रिम कोट को हैरान कर दिया था। जिसके बाद कोट ने सरकार को खरी खोटी सुनाई और सरकार से फाइल दाखिल करने को भी कहा था। और फाइल देखने के बाद कोट ने कहा था कि ये फैसला बहुत जल्दबाजी में लिया गया है। इसके अलावा भी कई मसलों को लेकर केंसरकार और सुप्रिम कोर्ट के भी स्तलक्या बनी हुई हैं। इन सब के बीच केंद्रिय मंत्री किरन रिजुजु ने सुप्रिम कोर्ट को लेकर कुछ ऐसा कह दिया जिससे वो वरिष्ट वकील के निशाने पर आ गए हैं। अब सीनिय कोर्ट को किसी ऐसी चीज जो कि अलसर मेधानिक है उससे अपने हाथ पीछे रखने चाहिए और कानून में संशोधन के लिए सरकार की दया पर निर्भर रहना चाहिए तो साफ करें ये बिल्कुल गलत है। इस बयान ने साफ कर दिया कि मौजुदा वक्त में सरकार और कोर्ट की टिपड़ी पर सवाल खड़े करते हुए कहा था कि ये किस तरह का सवाल है अगर ऐसा है तो आगे लोग ये भी पूछ सकते हैं कि कोलेजियम किस तरह से जजो के नामों को चुनता है इस पर भी सवाल उठाई जा सकते हैं जजो को अपने फैसलों के जरिये बोलना चाहिए और इस तरह की टिपड़ी करने से बचना चाहिए आप सप्रेम कोर्ट को लेकर रिजूजू की इस टिपड़ी ने ही उनकी किरकरी करवाई है ऐसे में आप देखना होगा कि सालवे के बयान पर केंद्रिये मंत्री की क्या प्रतिक्रिया होती है